Good morning friends, welcome back to my channel. मैं RANI आप सबको मेरे channel पे, मेरे घर पे बहुत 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 स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। और सुबह का दिन है, अभी MURMURE का चावल मैंने धूप में दे दिया है। कल के कपड़े जो थोड़े थोड़े भीगे हुए थे उसको भी दे दिया है धूप में। और आज MURMURE लेकर बनाने मिल में लेकर जाएंगे मेरे हस्बैंड जी, तो थोड़ी देर ही देना है, उसके बाद वो लेकर चले जाएंगे। ये चावल लाए हैं आज, 25 किलो का बैग है शायद, हाँ, तो एक साथ ही लाए हैं। अभी रखना देखती हूँ, जगह निकालनी पड़ेगी। इतने सारे चावल रखना मुश्किल होता है। देखती हूँ अभी लाए हैं तो कुछ नहीं कर सकती। और सब्जी बाज़ार भी आ चुका है, चलिए आप लोगों को दिखा देती हूँ एक बार क्या क्या लाए हैं। और ये देखो चावल का एक बैग मैंने ऐसे काट लिया है और उनको बोला है इसके ऊपर ही सब्जी काटना, ताकि जो छिलके हैं इसके ऊपर ही रह जाएंगे। एक बार में मैं लेकर बाहर फेंक कर आ जाऊंगी। और अगर ऐसे नीचे काटते हैं ना तो सबको उठाने में ये सब करने में तकलीफ़ होती है, जगह भी थोड़ा गंदा ज़्यादा होता है, तो इसलिए किया ऐसा है। अभी देखते हैं क्या करते हैं वो और क्या क्या लाए हैं। ये है कद्दू का साग और धनिया पत्ता, प्याज, खीरा, टमाटर, करेला, मूली, बैंगन, सारे बाजार उठा के लेकर आ गए। देखो हरी मिर्च भी, मतलब सब्जी बाजार पूरा ही उठा कर ला के ले दिए। मैंने बोला था कुछ लाने की ज़रूरत नहीं है, मछली है, फूल गोभी है, तो फूल गोभी आलू भाजी, मसूर की दाल और मछली बनेगी। मेरे मतलब मेरे कहने से कुछ होगा इस घर में? खाने के मामले में ज़ीरो, कुछ भी नहीं होगा। अब दूसरे कामों में अगर हो भी जाए तो देखना, लेकिन खाने के मामले में मेरे हस्बैंड जी जो बोलेंगे वही होगा। चलो मछली निकाल लेती हूँ जो फ्रिज में रखी थी। आज पाबदा मछली बनेगा। कल मैं आप लोगों को नाम बोलना भूल गई, मतलब मुझे नाम याद ही नहीं था इस मछली का। यह है पाबदा मछली, सामुद्रिक है, समुंदर वाली मछली है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी। और बहुत दिनों बाद ये बन रहा है हमारे घर पर। आ, बोला ना गिफ्ट का है इसलिए, नहीं तो ऐसी मछली बहुत मुश्किल से मिलती है, एकदम फ्रेश भी है, अच्छी वाली। तो चलो इसको पानी डाल देती हूँ, बर्फ़ गल जाएगा, रस जब तक इसे बनाया जाएगा बर्फ़ गल जाएगा। और मेरे हस्बैंड जी ये देखो सब्जी काटने बैठ गए हैं, जो इनका रोज़ का काम है। तो चलो मैं दूसरे काम कर लेती हूँ, ये सब करें। तो अभी जगह जिसमें मैं MURMURE रखूँगी, इनको धूप में देना है, ठीक से साफ़ करना है, पोंछ लेना है, क्योंकि अभी देखो 20-22 दिन तक जो MURMURE लाते हैं फ्राई करके 5 किलो चावल के, तो वो तो चल जाते हैं। तो अच्छे से अगर आप ना रखो स्टोर करके तो ख़राब हो जाएंगे। और इनको साफ़ करना भी ज़रूरी है, इसलिए धूप में दे दिया। अच्छे से सूखे हुए कपड़े से साफ़ कर रहे हो, ऐसे कोई गंदगी नहीं है, फिर भी मन की शांति। और धूप में देने से अगर कुछ है हो तो ठीक हो जाता है ना, तो कोई जीवाणु कुछ हो बैक्टीरिया तो मर जाएंगे, इसलिए सबको धूप में दे दिया है। मतलब फाइनल बात यह है कि आपके जो MURMURE हैं वो ठीक ठाक रहे। हमारे घर के जो सबसे पसंदीदा खाना है वो है MURMURE बाप बेटे का, जिसका इंतज़ाम आज हम कर रहे हैं ताकि कुछ दिनों तक और चिंता करने की ज़रूरत ना हो। मेरे बेटे को तो बस MURMURE दे दो और कुछ नहीं चाहिए, इतना प्यार करता है ये MURMURE से। अभी मैं सब कुछ ready करके जा रही हूँ क्योंकि MURMURE बहुत गर्म होते हैं, तुरंत ही बोरी से निकालना पड़ता है, तो इसलिए ready करके मैं जा रही हूँ सब कुछ। और जो डिब्बे धूप में दिए थे वो भी एकदम ready करके ही जा रही हूँ क्योंकि मुझे अभी कपड़े धोने हैं, नहाना है, नहा कर आते आते वो आ जाएंगे शायद, तब मुझे तो काम पे लगना है। ये देखिए एक तरफ वो खाना बनाने शुरू कर दिया लंच, और इधर MURMURE को दे भी दिया है। मैं नहा कर आ भी गई हूँ, अभी इसको छान लेती हूँ। तो जी प्रीतम के पापा पहले ही देखा है आप लोगों लंच बनाना शुरू कर दिया है। और ये देखो मछली को कितने ऑयल में फ्राई कर रहे हैं, करना भी ज़रूरी है क्योंकि बड़े बड़े मछली है तो ज़्यादा ऑयल लग रहा है। अब अभी बैंगन को फ्राई कर रहे हैं, बैंगन भाजी बनेगी, करेला भाजी बनेगी और मछली की करी बनेगी आलू और बैंगन के साथ। ये आलू भी फ्राई हो चुका है, मछली भी फ्राई हो चुका है। मछली को ऐसे ही मतलब लग रहा है खा जाओ, गरम गरम मछली ज़्यादा पसंद करती हूँ मैं, लेकिन मेरे पास अभी टाइम नहीं है, नहीं तो एक तो खाती मैं ज़रूर। और बैंगन अलग से फ्राई करें, इसकी करी एक साथ बनेगी। और ये देखो करेला ready.
बैंगन फ्राई हो चुका है। नॉर्मली जो खाने के लिए ये डांटा जो कद्दू वाले साग लाए थे उससे डांटा निकाल के आलू के साथ चच्चड़ी बनाया है, हम चच्चड़ी बोलते हैं। और ये बैंगन मछली के करी के लिए फ्राई किए जा रहे हैं और मसाले मैंने पीस दिए हैं। अब ये अपना खाना अपने हिसाब से बना ले, मतलब उन खाऊंगी तो मैं भी, मेरा बेटा भी, लेकिन बनेगा उनके हिसाब से, उनके टेस्ट के हिसाब से। कोई बात नहीं, कर ले, यही बहुत है, बना बनाया खाना मिल जाए मुझे। तो चलो निकलते हैं यहाँ से।
तो जी नहा धो के तैयार होके आप लोगों से मिलने चली आई। आज मैंने ये स्कर्ट और टॉप पहन लिया है। हाँ रील्स बनाऊंगी, यही तो, इसलिए, नहीं तो ऐसे कोई सज धज के घर पे तो नहीं रहता। तो कुछ रील्स बनानी है, काम सब हो चुके हैं, चावल चढ़ा दिया है, गरम गरम चावल खाएंगे मेरे हस्बैंड जी। तो चावल बनते ही हम खाने बैठ जाएंगे, उसी बीच कुछ रील्स बना लूंगी। और क्या क्या बना है लास्ट में थाली सजा के आप लोगों को अच्छे से दिखा दूंगी। और सभी मेरे हस्बैंड जी ने बनाया है, मैंने कुछ नहीं बनाया, मैंने सिर्फ मसाले कूट के दिया था, बाकी सब उन्होंने किया है, सब्जी काटना बनाना सभी। और क्या अभी तो चलो कुछ रील्स बना लेती हूँ, फिर आप लोगों से बकबक करूंगी। तो जी आज छत पे आई थी, वीडियो बना लिया बहुत सारे, नीचे बनाती हूँ ऐसे रोज ही, सोचा आज कुछ अलग करो, अलग माहौल देखे अच्छा लगेगा ना। रोज एक ही जगह पे वीडियो बनाने से अच्छा है कभी कभी चेंज करो, इधर उधर जाओ। तो सोचा छत पे ही बना लेती हूँ, छत पे बनाई नहीं थी मैंने पहले। तो चलो अभी नीचे जाती हूँ, चावल चढ़ा के आई हूँ, हुआ कि नहीं वो देखती हूँ, और खाने का टाइम भी हो चुका है, फिर हम दोनों खाने बैठ जाएंगे। चलो।
क्या बोलूँ आप लोगों से, कपड़े तो धो लिए थे लेकिन सूखने देना भूल गई थी, बाल्टी में ही रह गए थे। फिर जब मैं नीचे आई रील्स बना के, तब देखा बाल्टी भर के कपड़े रखे हुए हैं। तो जल्दी जल्दी इनको सुखाने देने लगी मैं, क्योंकि हस्बैंड जी से डांट तो पड़ेगी ही, ऊपर से सूखेंगे भी नहीं तो घर में रखना मुश्किल होता है ना, भीगे कपड़े रखना मुश्किल होता है। और ठीक ठाक सूख जाए तो आराम से पाट करके अपनी अपनी जगह पे मैं रख देती हूँ। तो जल्दी से मैं इनको टांगने लगी और जो सूखे कपड़े थे उनको भी उठा लिया है, उनको भी पाट कर लूँगी। तो चलो अभी घर के अंदर जाती हूँ, खाना लगाती हूँ।
तो जी फाइनली क्या क्या बना है देख लीजिए। गरम गरम चावल, करेला भाजी, बैंगन भाजी, डाटा आलू चचोरी और ये है पाबदा मछली करी। ओए होए, बहुत ही बढ़िया लंच। और धूप में बैठ के खाएंगे मेरे हस्बैंड जी, बोला अंदर नहीं धूप में दो, तो उनको धूप में ही मैंने खाना लगा दिया। ये देखिए आसन भी दे दिया है, पानी भी दे दिया है, नमक भी, चलो सब कुछ ready करके दिया है। अब वो आराम से बैठ के खा ले। सर्दियों का तो यही मज़ा होता है, धूप में बैठ के आराम से खाओ, है ना। बोलो इसका मज़ा कुछ अलग ही होता है। तो चलो मेरी भी थाली सजा लेती हूँ।
ये देखिए मैंने भी अपना खाना ले लिया है और प्रीतम के पापा को भी दे दिया है। अभी हम दोनों बैठ के इस धूप में आराम से खाएंगे। ओह, और जब प्रीतम आएगा प्रीतम को दे दूंगी। तो चलो अभी खाती हूँ और आप लोग देखो।
तो जी लंच तो कंप्लीट, अभी है सफाई की बारी, बर्तन धोने हैं, किचन को साफ करना है, सब कुछ अपने अपनी जगह पे रखना है। और बोलो सब घर में ही ऐसा होता है, खाएंगे सब, लेकिन घर के जो काम होते हैं लास्ट में ये सब सफाई का, वो तो घर की औरतें ही करती है, नहीं तो गंदा किचन मतलब रोग का कारण बनता है। मैं तो एकदम तुरंत ही सब कुछ साफ करके रखने में विश्वास करती हूँ, <laughs> क्योंकि शाम होते ही पानी से मतलब पानी में हाथ नहीं दिया जा रहा है। अभी सर्दी का मौसम है, गर्मी में भी तो करती हूँ, और सर्दी के टाइम पानी में हाथ नहीं दिया जाता शाम को। तो अगर ज़्यादा कुछ काम रख दूँगी ना तो मुझे प्रॉब्लम होगी, इसलिए मैं एकदम टोटल साफ़ कर देती हूँ। जितना खाना बचता है रखने के लिए, जितने बर्तन होते हैं बस वही रहते हैं, बाकी सब एकदम क्लियर करके गैस को साफ़ करके सब ready करके तब मैं रेस्ट करने जाती हूँ।
तो जी प्रीतम के पापा गए हैं प्रीतम को लेने और मैं अभी खा रही हूँ चॉकलेट। खाने के बाद थोड़ा मीठा मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप लोग जानते हो, मैंने पहले भी बोला है आप लोगों को। तो उनके आते आते मैं ये चॉकलेट खा लेती हूँ और आप लोगों से थोड़ा बातें कर लेती हूँ। और क्या सारा दिन बाद मैं मतलब अभी बैठी हूँ, अभी मुझे बैठने का टाइम मिला है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मैं करती ही जा रही हूँ, तो बैठने का टाइम नहीं मिला। अब उसके पापा फिर भी अभी कह रहे थे, क्या किया तुमने सुबह से, क्या किया, कौन सा काम किया, बोलो। वो सिर्फ खाना पका लेते हैं, बस वही काम होता है, घर की सफाई, बर्तन धोना, कपड़े धोना, और आज जो MURMURE को ठीक ठाक ready करके छान के रखना, वो सब कोई काम नहीं होता, सिर्फ खाना पकाना वही काम होता है, उनको ऐसा लगता है।
झगड़ा हो गया एक बार हमारे बीच किसी बात पर। क्या रोज रोज तुम क्या करती हो, तुम क्या करती हो? तो तुम्हें कौन बोला है खाना बनाने को? अपने हिसाब से बनाओगे नहीं तो खा नहीं पाओगे, ऊपर से मुझे ही बोलोगे क्या करती हो। छोड़ो छोड़ो, ये मर्द लोग होते ही ऐसे, उनके बारे में अगर सोचोगे और उनकी बातों पे अगर गौर करोगे तो जीना मुश्किल, जीना दूभर। इससे तो अच्छा मर जाओ। एक कान में बात आए दूसरे कान से निकालो निकालो। और क्या, कुछ कपड़े फोल्ड करने हैं जो सूख गए हैं, प्रीतम को खाना खिलाना है। ऐसे खा लेता है लेकिन मछली का कांटा मुझे निकाल के ही देना होता है, वो दे देती हूँ। फिर उसको एकदम रेडी करके पढ़ने बिठा देती हूँ। तब मैं थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, मतलब नींद मुझे तो चाहिए चाहिए, आप लोग जानते हो। तो वो आए, एक झलक आप लोगों को दिखाती हूँ और ये कंप्लीट करती हूँ। दिया कौन सी मछली?
बाउल में दो मछली।
हाँ?
हाँ।
तुम रखोगे घर पे?
सिर्फ तीन सौ रुपये में एक बहुत बड़ा बाउल, उसमें दो मछली।
हाँ मैं जानती हूँ, नहीं दिया, बहुत दुख हुआ। मछली दो दिन में मर जाएगी।
नहीं,
नहीं वो सब घर में नहीं,
तुम्हें सब कुछ घर में नहीं।
बहुत संभाल के रखना पड़ता है। तो जी प्रीतम आ गया घर, रास्ते में एक्वेरियम देखा है कहीं, तीन सौ रुपए में दो मछली थे, बोल वाले जो होते हैं, तो बहुत जिद किया, उसके पापा को बोला लेकिन खरीद के नहीं दिया उसके पापा ने, क्या दो दिन में मर जाएगी मछली, तो उसके बाद फालतू बेकार में जाएगा तीन सौ रुपये। तो इसके लिए मन बहुत दुखी है उसका, मुझसे पैसे मांग रहा है। <laughs> मैं तो कुछ नहीं कर सकती, आप तुम्हारे पापा जो करेंगे वही। तो मुझ पर गुस्सा हो गया, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया, अभी रो भी रहा है एक्वेरियम के लिए। ऐसा ही है मेरा बच्चा, कुछ चीज़ देख ले, कुछ मन में आ जाए तो उसको चाहिए चाहिए बस, मतलब इसको समझा नहीं सकता कि ये खराब है, ये ना, ये फालतू में, कोई समझा नहीं सकता। वो खुद बहुत बड़ा समझदार है। और क्या अभी नहा रहा है, उसको खिलाना है। तो चलो आज का वीडियो मैं यहीं पे करती हूँ। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट्स कर देना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखे उन्हें बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों की सपोर्ट की सचमुच मुझे बहुत ज़रूरत है। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से नए से ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए टाटा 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 टाटा।